पूरे देश में 2024 लोकसभा चुनाव को देखते हुए सरगर्मी तेज है। इसी बीच anant singh की एंट्री हुई है। जी हां, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, पूर्व बाहुबली विधायक वर्तमान में छोटे सरकार से चर्चित anant singh 15 दिन के पैरोल पर बाहर निकले हैं। इसी बीच anant singh ने एक तगड़ा, एक बड़ा बयान दे दिया है। जी हां, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, anant singh ने यह साफ कहा है कि lalan singh 5 लाख वोट से जीतने जा रहे हैं। ऐसे में 5 लाख वोट जो है anant singh लाएंगे। वर्तमान में देखा जाए तो anant singh को 15 दिनों के स्वास्थ्य लाभ के पैरोल पर छोड़ा गया है और इसी बीच कहीं ना कहीं anant singh ने बड़ा बयान दे दिया है। उन्होंने यह साफ कहा है कि जमानत जब्त Ashok Mahto की पत्नी अनीता देवी की हो जाएगी। देखिए, बड़ा दावा anant singh ने किया है। जिस तरीके से चुनावी माहौल है, इसी बीच anant singh की एंट्री हुई है। मुंगेर लोकसभा सीट अंतर्गत मोकामा विधानसभा आता है और इसी बीच पूर्व के विधायक रह चुके हैं anant singh और वर्तमान में उनकी पत्नी नीलम देवी मोकामा की विधायक हैं। 24 लोकसभा चुनाव को देखते हुए कहीं ना कहीं देखा जाए तो जिस तरीके से मुंगेर लोकसभा सीट है काफी हॉट माना जा रहा है और कहीं ना कहीं जिस तरीके से anant singh की एंट्री हुई है, कहा यह जा रहा था कि anant singh चुनाव प्रचार प्रसार करेंगे, लेकिन इसी बीच जिस तरीके से समर्थकों से मुलाकात कर रहे हैं, मिल रहे anant singh, कहीं ना कहीं anant singh ने बड़ा बयान दे दिया है। anant singh ने यह साफ कह दिया है कि इस बार जमानत जब्त अनीता देवी की हो जाएगी, यानी कि बड़ा सीधा सीधा दावा anant singh ने किया है और यह साफ कहा है कि lalan singh जीत रहे हैं, lalan singh को जिताने की बात वो कर रहे हैं और ऐसे में जो हुजूम है वो कहीं ना कहीं समर्थकों का anant singh को लेकर देखने को मिल रहा है। anant singh अपने क्षेत्र में भ्रमण भी कर रहे हैं, सोशल मीडिया पर वीडियो भी वायरल हो रहा है, जिसके बाद न्यूज चैनलों के माध्यम से कहीं ना कहीं बातचीत के दौरान यह बातें anant singh ने कही, जहां पर उन्होंने कहा है कि lalan singh जीत रहे हैं, अनीता देवी हार रही हैं, जमानत उनका जब्त हो जाएगा और कहीं ना कहीं lalan singh फिर से पुनः एक बार लोकसभा के जिस तरीके से प्रत्याशी बनाए गए हैं, लोकसभा चुनाव जीतकर मुंगेर लोकसभा के सांसद बनेंगे। ऐसे में मोकामा विधानसभा को देखते हुए कहीं ना कहीं खबरें आती है कि काफी ज्यादा संख्या और समर्थक जो हैं anant singh को लेकर काफी उत्साहित रहते हैं और इसी बीच जिस तरीके से anant singh की एंट्री हुई, कहा यह जा रहा है कि चुनावी लाभ जो है कहीं ना कहीं, अ, lalan singh को इसका मिल सकता है। फिलहाल anant singh भ्रमण कर रहे हैं पूरे, पूरे मोकामा में और कहीं ना कहीं lalan singh को लेकर वोट मांग रहे हैं, लोगों से अपील भी कर रहे हैं। फिलहाल देखने वाली बात यह होगी कौन मु-, मुंगेर लोकसभा सीट का सांसद बनता है। और भी तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। anant singh ने जमानत जब्त करने की बातें कही है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर दे। देखने वाली बात यह होगी क्या कुछ होता है 24 चुनाव को लेकर। कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी विकास है। बहुत बहुत धन्यवाद।